ब्लोगी मास्टर चैनल में आपका स्वागत है आज हम ओडिशा के खूबसूरत निर्मलजारा मंदिर में गोता लगा रहे हैं जो प्राकृतिक आश्चर्य और प्राचीन इतिहास का एक अविश्वस्निय मिश्रण है यहाँ वीडियो आपको यात्रा के स्थान, इतिहास, अनूठी विशेश्वताओं और समय के विवरण पर पूरी गाइड के साथ अपनी यात्रा की योजना बनाने में मदद करेगा निर्मलजारा मंदिर का इतिहास और महत्व निर्मलजारा मंदिर भगवान विश्नो को समर्पित एक प्राचीन मंदिर है जो एक प्राकृतिक जर्ने के पास थित है जिसे भक्तो द्वारा पवित्र माना जाता है इस मंदिर का इतिहास स्थानिय किम्वदंतियों में डूबा हुआ है और कई लोग मानते हैं कि शुत जर्ने के पानी की उत्पत्ती दैविय है यहां भगवान शिव और भगवान जगनात के मंदिर भी है अनोखी विशेष्टाएं एवान तत्य निर्मलजारा मंदिर की अनूठी विशेष्टाओं में से एक प्राक्रितिक जर्ना है जो ठंडा और साफ पानी प्रदान करता है भगतिस जर्ने की पवित्रता और उपचारकारी शक्तियों पर विश्वास करते हुए इसमें स्नान करते हैं आसपास का वातावरन शांती और शांती प्रदान करता है जो इसे विश्राम के लिए एक आदर्श स्थान बनाता है प्रदान करता है स्थान और कैसे पहुचे निर्मल जारा मंदर खलिकोट से 3 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और रंभा से केवल 13 किलोमीटर की दूरी पर और बेरहामपुर से 58 किलोमीटर और भुवनेश्वर से 120 किलोमीटर की दूरी पर है आप यहां सडक मार्क से पहुच सकते हैं निकट्टम रेलवे स्टेशन बेरहामपुर खोर्धा और भुवनेश्वर हैं और निकट्टम एपोर्ट भुवनेश्वर में हैं समय और यात्रा युक्तिया मंदिर प्रति दिन सुभ़ 6 बजे से शाम 7 बजे तक खुला रहता है निर्मल जारा की यात्रा के लिए सबसे अच्छा समय वर्ष का हर समय है शालीन कपड़े पहनना और पानी और आरामदायक जूते जैसी ज़रूरी चीजे लाना न भूले निर्मल जारा मंदिर पर यहा लेक समाप्थ हुआ हमारे साथ जुडने के लिए धन्यवाद अगर आपको यहाँ गाइड मददगार लगी हो तो कृप्या लाइक करें, सबसक्राइब करें और साथ ही यात्रियों के साथ शेयर करें अगर आप जल्द ही यहाँ आने की योजना बना रहे हैं तो हमें कमेंट में बताएं